इस वीक में दो बड़ी चीज हुई है एक पहला एर इंडिया का वापस टाटा के पास जाना और दूसरा RBI की लेटेस्ट नई मॉनेटरी पॉलिसी तो आज हम लोग डिसकस करेंगे इन ही बातों पे विकली फंडा में जो को आगे देखने से पहले काइंडली सब्सक्राइब करें अगर आपने सब्सक्राइब किया हुआ है तो थैंक्यू वेरी मच बेल आइकोन भी जरूर दपाएं ताकि तमाम नोटिफिकेसन हर वीक में जो तीन-चार वीडियो डाली जाती है नहीं उसके बारे में आपको ज वापस टाटा की जोली में चला गया है एर इंडिया इतने सालों तक स्ट्रगल करने के बाद फिर से उसके औरिजनल पारेंट्स क्योंकि टाटा नहीं इंडियन एर लाइन्स की सुरुआत की थी जिसे बाद में गौर्मेंट अफ इंडिया ने ले लिया था मगर आज फिर वापस चला गया तो निश्चित रूप से एर इंडिया के भागे भी बदलने वाले हैं और उससे रिलेटेड जो भी सर्विसेस हमें मिलती थी निश्चित रूप से बहतर होने वाले हैं ऐसा हम अंदाजा कर सकते हैं मगर ये तु थी पहली निउस मगर दूसरी बरी निउ को लेके कि कहीं इंफलेशन के कारण कुछ गाइडेंस में कुछ बदलाव ना हो जाए मगर अभी भी सक्ति कांता दास जी ने एकॉनोमी के रफ्तार को यूहीं तेज रखने का वादा किया और एकॉमेडिटिव स्टेंड ही रखा कि आगे भी अगर जुरुत पड़ेगी तो उसके हिसाब से रेट को कम भी किया जा सकता है ऐसा कुछ तो नहीं दिया मगर एकॉमेडिटिव रहेगा ऐसा इन्होंने एक स्टेंस दिया है अगर रेपो रेट की बात करूं तो रेपो रेट आज भी जसकी तस वही 4% पर है और रिवर्स रेपो 3.5% पर रेपो रेट पर बैंकों को RBI से पैसा फंडिंग की जाती है और रिवर्स रेपो जिस पर बैंकों के एक्सेस लिक्विडिटी को RBI अपने पास लेता है यह दो रेट बहुत ही की रेट होते हैं जिसके माध्यम से RBI monetary policy अपनी चलाती है और guidelines देती है तो दोनों रेट का अंचेंज होना और accommodative stand होना दोनों यह सो करता है कि economic के रफ्तार को लेकि RBI खुश भी है और चाहती है कि यूहीं यह बनी रहें यह अच्छी न्यूज है economy के लिए दूसरी एक और आसपेक्ट उनों दिया कि थोड़ी सी और बदलाव की है कि जो IMPS जो immediate payment system था कि एक account से दूसरे account में immediate basis पे पहले दो लाक रुपिया ही transfer किये जा सकते थे उसको भी बढ़ा कि आप पांच लाक कर दिया गया यह भी एक welcome stand है क्योंकि जो जो economy की size बड़ी हो रही है तो लेन देन और बढ़ेगा और लेन देन बढ़ने के लिए immediate payment transfer पांच लाक का हो जाए तो वो एक काफी अच्छा ए अच्छा बदलाव करना यह अच्छी संकेत है inflation को लेके भी महगाई को लेके भी बहुत चिंता की बात नहीं है ऐसा दिखा कि महगाई भी महगाई की trajectory भी I mean inflation भी दिख रहा है कि कुछ हब तक control है 5 सारे 5% का जो एक view लेके चले है उसी के आसपास महगाई रहने वाली है इस सारे आकरे ऐसे हैं जो एक मजबूत economy के तरफ इसारा कर रहा है और हमारे देश के लिए जो एक उमीद थी लोगों को उसी के हिसाब से चल भी रही है तो RBI कि इस policy guideline के माध्यम से आप यह short हो सकते हैं कि RBI पैनी नजर रखी हुई है economic गतिविदियों पे भी as well as महगाई और inflation पे भी और time to time जो monetary policy के माध्यम से वो जरूरी guidelines देती है उस guidelines को इस बार as it is बनाये रखा है यानि कि अभी के रफ्तार से वो खुश भी है और इस तरह से आगे की economy की दशा और दिशा को आगे भी निर्धारित करते रहेगी ऐसा उम्मीद करते हैं अगर investment की दुनिया से रेटेट, finance, economy की दुनिया से रेटेट आपके मन में कोई और सवाल हो कोई और प्रस्ण हो तो जरूर आए और पूछें आज का ये weekly funda में मैंने यही इसलिए topic चुला क्योंकि भी just कल ही ये आया था MPC monetary policy policy जो अपनी RBI की थी इसके लिए आचर्चा के बहुतों लोग के बहुत सारे सवाल थे कि इससे क्या असर पड़ेगा तो इससे as it is सब कुछ अच्छा ही दिख रहा ऐसा कोई negative असर दिखने की दूर नहीं लग रही है तो नमस्कार फिट से हम लोग मिलते हैं जल्दी ही अगले weekly funda में thank you very much